hamare istemal ki ashya, ज़रा याद कीजिए। सवाल नंबर एक, तस्वीर में कौन सी तीन चीज़ें नज़र आ रही हैं? तस्वीर में अलमारी, कुर्सियाँ और मेज़ नज़र आ रही हैं। सवाल नंबर दो, आपने उन्हें कैसे पहचाना? हमने उनकी मखसूस बनावट की वजह से उनको पहचान लिया। सवाल नंबर तीन, ये चीज़ें किन अशिया के ज़रिए बनाई गई हैं? ये चीज़ें लकड़ी, लोहा, plastic वगैरह से बनाई गई हैं। सवाल नंबर चार, क्या उन अशिया में से किसी एक शय के ज़रिए ये तीनों चीज़ें बनाई जा सकती हैं? हम कह सकते हैं जी हाँ, एक शय के ज़रिए ये तीनों चीज़ें बनाई जा सकती हैं। अशिया और चीज़ें। अशिया खुर्दबीनी ज़र्रात से बनी हुई होती हैं, चीज़ें अशिया से मिलकर बनती हैं। चीज़ों की मखसूस शक्ल उनके हुसूल की बनावट होती है। इस बिना पर हम मुख्तलिफ़ चीज़ों को पहचान सकते हैं। मेज़, कुर्सियाँ, अलमारी वगैरह बनाने के लिए हम लकड़ी, plastic, फौलाद का इस्तेमाल करते हैं। इन चीज़ों को बनाने के लिए दरकार मजबूती दर्ज बाला अशिया में होती है। इन अशिया को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक शक्ल में ढाला जा सकता है, यानी अशिया की खसूसियात की बिना पर हम चीज़ें बनाने में उनका इस्तेमाल करते हैं। एक ही शय से कई चीज़ें बनाई जाती हैं। आइए उसकी कुछ मिसालें देखते हैं। कपास, कपड़ा, धागा, साड़ी, रूमाल, रज़ाई, गद्दा, तोशक, तकिया वगैरह। लोहा, तामीरात में इस्तेमाल होने वाली सलाखें, तवा, मोटर के मुख्तलिफ हिस्से, बिजली के खंभे, मेज़, अलमारी वगैरह। Aluminium, बावर्ची खाने में इस्तेमाल होने वाले बर्तन, मौसिल बर्क तार वगैरह। अशिया की खसूसियात की मालूमात हासिल करके हम अपनी ज़रूरियात के लिहाज से मुनासिब अशिया का इंतखाब कर सकते हैं। हमारे इस्तेमाल की अशिया को दो ग्रोह में बांटा गया है। नंबर एक, कुदरती अशिया और इंसान की बनाई हुई अशिया। कुदरती अशिया, कुदरत में पाई जाने वाली अशिया को कुदरती अशिया कहते हैं। मंदरजा बाला पहले ग्रोह की अशिया जानदारों से हासिल होती हैं। जानदारों से हासिल होने वाली अशिया को हयाती अशिया कहते हैं। हवा, मिट्टी, पानी जानदारों से हासिल नहीं होते, इन्हें गैर हयाती अशिया कहते हैं। चमड़ा, ऊन और पटसन, कपास, इन अशिया में क्या फ़र्क है? जो अशिया हैवानात से हासिल होती है उन्हें हैवानी अशिया कहते हैं, जो नबातात से हासिल होती है उन्हें नबाती अशिया कहते हैं।
इंसान की बनाई हुई अशिया। मसलसल नई चीज़ों की दरियाफ़्त करना, ज़िंदगी को मज़ीद आरामदा बनाना इंसान की फ़ितरत है। इस कोशिश में इंसान ने कुछ कुदरती अशिया इस्तेमाल करते मुख्तलिफ़ अमल करके नई अशिया तैयार की हैं। ऐसी कुछ अशिया इस्तेमाल में नहायत आसान और सस्ती होने की वजह से उनका इस्तेमाल बड़े पैमाने पर हो रहा है। दस्तयाब कुदरती अशिया पर अमल करके मुख्तलिफ़ नतीजे में बनने वाली शय को इंसान की बनाई हुई अशिया कहते हैं। बारिश से हिफाजत के लिए कदीम ज़माने में घास टाट से बनी हुई इरलें इस्तेमाल होती थी। बाद में छतरी इस्तेमाल होने लगी। अब रेनकोट, बस्तों, कापियों के कवर के लिए plastic का इस्तेमाल हो रहा है। नाजुक अशिया जल्द ख़राब होने वाले फलों वगैरह की पैकिंग की ज़रूरत होती है। टीवी, एसी मशीन जैसी चीज़ों की पैकिंग के लिए बड़े बड़े डब्बे और थर्माकोल इस्तेमाल किए जाते हैं। ये तमाम इंसान की बनाई हुई अशिया हैं। ये आबरोक वाटर प्रूफ और हल्के होते हैं और आसानी से उनका नकल हमल हो सकता है, इसलिए उनका इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है। इंसान की बनाई हुई अशिया की मिसालें। जदूल में आपको दिखाया गया है इस्तेमाल, कदीम ज़माने की कुदरती अशिया, आज की इंसान की बनाई हुई अशिया। पहले देखेंगे हम तामीरात के लिए इस्तेमाल होने वाले कदीम ज़माने की कुदरती अशिया। बांस, पत्थर, मिट्टी, लकड़ी, नारियल के पत्ते, चूना वगैरह। आज के इंसान की बनाई हुई अशिया, ईंट, सीमेंट, गैलोनाइज के पतरे, मिट्टी के खपरेल, plastic, एस्बेस्टॉस के पतरे। इसी तरह लिखाई की चीज़ें, कदीम ज़माने में जो लिखाई के लिए चीज़ें इस्तेमाल होती थी, दरख्तों की छाल, भोजपत्र, दरख्त के पत्ते, नबातात के मजबूत तनों से कलम बनाना, पत्थर की तख्तियाँ, गारों की पथरीली दीवार, मिट्टी और नबातात के रंग। आज के इंसान की बनाई हुई अशिया लिखने के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल कर सकते करते हैं वो plastic, धातों से बने कलम, पेंसिल, कागज़, बयाज़े वगैरह। धागा, कदीम ज़माने में कुदरती अशिया जो धागा बनाने के लिए इस्तेमाल होती थी वो है कपास, रेशम और ऊन। आज के इंसान की बनाई हुई अशिया धागा बनाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली चीज़ें नायलॉन और रियॉन। आइए गौर करें, इस्तेमाल की चीज़ों की दर्जाबंदी किस तरह करते हैं, इसके लिए ज़ैल की जदूल मुकम्मल कीजिए। हमारे इस्तेमाल की अशिया को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। नंबर एक कुदरती अशिया, नंबर दो इंसान की बनाई हुई अशिया। कुदरती अशिया को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। नंबर एक गैर हयाती अशिया, नंबर दो हयाती अशिया। हयाती अशिया को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। नंबर एक नबाती अशिया।
नंबर दो, हैवानी अशिया। नबाती अशिया की मिसाल कपास, हैवानी अशिया की मिसाल चमड़ा। इंसान की बनाई हुई अशिया plastic, कागज़, पेन, कांच वगैरह। रेत और चुनखड़ी से शीशा तैयार किया जाता है, लेकिन शीशे से दोबारा रेत और चुनखड़ी हासिल नहीं किए जा सकते। हरी मिर्च और हरे टमाटर कुछ वक्त के बाद सुर्ख होते हुए आपने देखे होंगे। क्या यह सुर्ख अशिया दोबारा हरी होती हुई आपने देखी है? इंसान की बनाई हुई अशिया बनाते वक्त मुख्तलिफ़ कीमियाई आमाल की वजह से अज्जा की खसूसियात तब्दील होती हैं। ये कीमियाई तामुल की वजह से होती हैं। खसूसियात में ये तब्दीली मुस्तकिल होती है, यानी नई अशिया से दोबारा बुनियादी अशिया हासिल नहीं होती, इसलिए इसको मुस्तकिल तब्दीली कहते हैं। अशिया की तैयारी रबर, ये दो किस्म का होता है, कुदरती और मसनूई। रबर के दरख्त के अफराज से कुदरती रबर बनता है। इस अफराज को लेटेक्स कहते हैं। इसका रंग सफ़ेद और उसकी बू मखसूस होती है। वोल्कनाइजेशन का अमल, इस तरीके में रबर गंधक के साथ तीन ता चार घंटे गर्म किया जाता है। रबर में सख्ती पैदा करने के लिए उसमें गंधक मिलाना ज़रूरी है। रबर के इस्तेमाल के लिहाज से उसमें गंधक का तनासुब होता है। मिटाने का रबर, रबर की गेंद, रबर के खिलौने, इन सब में गंधक का तनासुब अलग अलग होता है। रबर बैंड में बहुत ही कम मिकदार में गंधक मिलाई जाती है। ऐसा हो चुका है। चार्ल्स गुडईयर के हाथ से रबर और गंधक का आमेज़ा गलती से जलते हुए स्टोव पर गिर गया। स्टोव बुझने के बाद उसने देखा कि रबर ज़्यादा सख्त और उसकी लचक कम हो गई। यही तजुर्बा बाज़ाब्ता तरीके से करके उसने वोल्कनाइजेशन की दरियाफ्त की। रबर के सख्त टायर की वजह से नकलो हमल में इनकलाब आ गया। क्या आप जानते हैं, रबर एक कुदरती शय है। ये ख़ास दरख्त के अफराज से बनता है। रबर के दरख्त ब्राज़ील में बड़े पैमाने पर पाए जाते हैं। बाद में ये दरख्त दूसरे ममालिक में लगाए गए। इस दरख्त का नबाती नाम हीविया ब्राज़ीलियनस है। भारत में केरला में रबर की सबसे बड़ी ज़्यादा पैदावार होती है। कागज़ किस तरह बनता है? कागज़ बनाने के लिए सनोबर जैसे मखरूत नुमा दरख्तों का इस्तेमाल होता है।
उन दरख्तों के तनों की छाल निकालकर उनके बारीक टुकड़े और मखसूस कीमियाई माद्दों का आमेज़ा काफ़ी अरसे तक भीगने के लिए रखा जाता है, जिसके नतीजे में उसकी लुगदी तैयार होती है। कीमियाई अमल होने पर उस लुगदी का रेशेदार मादा अलग होता है। उसमें कुछ रोगनियात मिलाते हैं। उसे रोलर से गुजारने पर लुगदी आगे बढ़ती है और खुश्क होकर कागज़ की शक्ल में लपटती है। कागज़ और दरख्त इन दोनों का बहुत करीबी रिश्ता है, इसलिए दरख्तों को बचाने के लिए कागज़ बचाना ज़रूरी है।